आज आपसे डिस्कस करूँगा, जो कि सारे हिंदी लैंग्वेज में होंगे। और हमें बेसिकली देखना है एक्यूट केस में कि कितना हम सिम्टम और पेशेंट का और रूब्रिक इसमें एक्यूरेसी हम कितनी रख पाते हैं, वही आपका एक्यूट ठीक करने में सबसे ज़्यादा हेल्पफुल होगा, जो मेरा अनुभव है। सो बेसिकली फर्स्ट केस हम आज डिस्कस कर रहे हैं, ये राइट साइडेड शियाटिका का केस था। और इसमें हुआ क्या, पेशेंट कहीं मंदिर कहीं गई अपने हस्बैंड के साथ गाड़ी पे बैठ के बाइक पे बैठ के, और काफ़ी लंबा सफ़र था, लगभग साठ सत्तर किलोमीटर। और उसके बाद फिर पहाड़ी के ऊपर मंदिर था, तो काफ़ी उसको चढ़ना पड़ा, फिर वापस आना पड़ा, और रास्ते में रोड भी काफ़ी ख़राब था, तो जर्क्स काफ़ी लगे पूरी जर्नी में। जब वापस आया पेशेंट तो उसको रियलाइज़ हुआ कि वो सीधी चल नहीं पा रही, बिल्कुल झुक के उसको आगे झुक करके चलना पड़ रहा है। पैर जो है वो बैक से जो हिप बोन से लेकर के और आपके नीच तक एक्सटेंड हो रहा है। और बेसिकली पेशेंट चलने फिरने में प्रॉब्लम हो रही है, बाइक पे वापस राइड करने में प्रॉब्लम हो रही है उसको। तो देखते हैं इस केस को हम कैसे देखते हैं। तो first of all location, right sided sciatica, चढ़ने में पेशेंट को प्रॉब्लम हो रही है सीढ़ी चढ़ने में, तो असेंडिंग एग्रावेशन, और जर्क्स लगे उसको जर्नी में, काफ़ी चढ़ाई करनी पड़ी काफ़ी मंदिर पे, और जर्क्स उसको काफ़ी लगे, तो जार एग्रावेशन। और riding on a street car aggravation. अब इसमें मॉडलिटी हमें दो मिल रही हैं पेशेंट की, एक तो सीधा चल नहीं पा रही, तो pain in lower limb sciatica must walk bent, इसमें दो ही मेडिसिन है बेसिकली, इसमें एक ही है। और एक है pain lower limb sciatica, patient का कि जिस साइड में दर्द है उसी साइड लेट के मैं सो पा रही हूँ, दूसरी तरफ नहीं सो पा रही हूँ, जिस साइड सो के लेट पा रही हूँ उसी पेन की साइड में उससे रिलीफ है मुझे। और pain extending to knee, sciatica pain extending to knee. So ये हमने सारे रूप लिख लिए। मेडिसिन निकल गए हमारे पास बैम्बूसा, ऑल्दो ये एक पॉपुलर मेडिसिन नहीं है शियाटिका के लिए, बट सिम्टम सिनेरियो अगर आपका अच्छे से आप मैच कर पा रहे so then you should see के रेयर का भी बहुत ब्यूटीफुल रिजल्ट होता है। फ्रीक्वेंटली हमने रिपीट किया इसको थर्टी पोटेंसी में, और I think next four five days में शियाटिका लगभग लगभग जा चुका था, दोबारा मेडिसिन चेंज या दोबारा रिपीट करने की आवश्यकता नहीं पड़ी हमें इस केस में। ओके, सो नेक्स्ट is एक छोटी बच्ची जिसको नेक्स्ट केस है एक छोटी बच्ची का जिसको ल्यूकोरिया था।
ल्यूकोरिया जो पेशेंट ने बताया कि बच्ची है, इसको ल्यूकोरिया दिन भर इसको इचिंग रहती है, उससे रेड कलर के रैशेस टाइप हो जाते हैं उससे, और दिन भर खुजली एक मेन कारण है और उससे इकोरस डिस्चार्ज इतना है कि पार्ट्स रेड हो जाते हैं। सो, आप जब phatak में देखेंगे तो leucorrhoea acrid in little girls single medicine है हमारे पास, और ल्यूकोरिया एक्रिड इन चिल्ड्रन ये हमने सिंथेसिस से लिया rubric, itching from leucorrhoea. So ये बेसिकली जो मेन कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स हैं ये है मेडिसिन क्यूबेबा के। नाउ क्यूबेबा छोटी बच्चियों में या इन्फेंसी या इन्फेंसी से थोड़ा ऊपर की एज में, प्ले ग्रुप के बच्चियों में आपको अगर एक्रिड ल्यूकोरिया मिल रहा है, बेस्ट मेडिसिन इस क्यूबेबा अब तक जो मेरे अनुभव में है। तो इससे हमने थर्टी में इसको फ्रीक्वेंट रिपीट किया और I think next four five days में, थ्री फोर डेज में ये केस ओवर हो गया। थर्ड केस है हमारे पास एक एक्यूट रूमेटिक रूमेटिज्म का केस है। इसमें पेशेंट जो फर्स्ट जो हमने देखा केस को, आई पेशेंट जब एंटर हुई क्लिनिक पे, उसके एल्बो में पेन था और एल्बो उसने ऐसे पकड़ रखा था। She was not, वो मूव नहीं करना चाहती, जैसे जो ब्रायनिया का जो सिम्टम होता है तो उसको वो मूव नहीं करना था। तो और मैंने कहा इसको आप छोड़ क्यों नहीं रहे हो इतनी देर से, तो she said के भाई मैं इसको नीचे लटका नहीं सकती, लटका तो बहुत तेज़ फिर दर्द होगा। मैंने कहा सिर्फ एल्बो में या और कहीं, तो she said कि नहीं एल्बो में ही। सो एक्यूट रूमेटिज्म का केस था और एक ही साइड के, राइट साइड के ही जॉइंट्स अफेक्टेड थे इस केस में। तो बेसिकली जो एंकल में जो पेन बताया पेशेंट ने, वो उसने कहा कि एंकल जो है वो चलने में उसको मेन प्रॉब्लम हो रही है। एल्बो जो है, एल्बो में पेशेंट को एल्बो में पेशेंट को प्रॉब्लम हो रही है उसको बेसिकली नीचे लटकाने से, पकड़ तो उसने रखा था लेकिन बेसिकली जो मोशन है वो हिला भी नहीं पा रही है और नीचे नहीं लटका पा रही है एल्बो। और नीज में उसने बताया क्रॉस लेग रखने से, पैर के ऊपर पैर रख के नहीं बैठ सकते हैं और खड़े रहने से, ये नीज के लिए पेशेंट ने बताया। और शोल्डर के लिए उसने बताया हाथ उठा नहीं सकते। तो ये एक ही साइड के जॉइंट्स थे। जो मुझे इसमें सबसे अनकॉमन चीज लगी, that was letting the limbs hang down. जब आप देखेंगे repertory में extremities upper limbs aggravation when hanging down, letting hanging down upper limbs aggravation. तो एक ये मेजर सिम्टम लिए हमने केस में, बाकी तो सिम्टम लिए और दो तीन मेजर सिम्टम और हमें इससे थोड़ा कैरेक्टरिस्टिक जो मुझे लगे, that was crossing the legs knees में, यह लगभग हर पेशेंट में नहीं मिलती ये चीज़, ठीक है। तो क्रॉसिंग द लेग्स एग्रावेशन हमें मिला।
और एक हमें मिला motion of elbow, pain elbow motion of arm aggravation, तो आर्म का मोशन नहीं कर पा रहा उसकी वजह से, और pain in elbow letting the arms hang down aggravation. ये दो पिक्यूलर सिंगल मेडिसिन रूब्रिक थे। तो मेडिसिन हमने चूज की इसमें एंगुस्टुरा। अब एंगुस्टुरा जो है रूमेटिज्म और डिस्पेप्सिया अगर साथ में हो पेशेंट को तो बहुत अच्छी मेडिसिन है, लेकिन इस केस में हमने क्योंकि काफ़ी पिक्यूलियर मॉडलिटीज थी, वैसे तो इस तरीके की अगर आपको मॉडलिटीज काफ़ी प्रोमिनेंट लगे तो ये केस बीबीसीआर repertory से वैसे तो किया जाना चाहिए, जब आपको मॉडलिटीज इतनी अच्छी अच्छी मिल रही है और इतनी जिसे बोलते हैं कि कैरेक्टरिस्टिक्स सामने आपके एविडेंट हैं, मॉडलिटीज शाश्वत आपको दिख रही तो और बहुत ही अच्छे उसमें दिख रही, तो ये केस तो बीबीसीआर से होना चाहिए वैसे तो, बट इसको हमने सिंथेसिस से लिया क्योंकि हमें सिंगल remedy रूब्रिक मिल गया, इसमें पिक्यूलरिटी मिल गई, तो ये केस हमने सॉल्व किया एंग्यूस्टेरा से। और एंग्यूस्टेरा हमने इसको फ्रीक्वेंट रिपीटेशन दिया थर्टी पोटेंसी में, और विद इन फोर या फाइव डेज में पेशेंट रिकवर कर गया इससे। सो नेक्स्ट केस है हमारे पास एक एक्यूट फीवर का, और दो क्रॉनिक कंप्लेंट भी थी इसी पेशेंट को, वो मैं डिस्कस करूंगा आपसे भी। तो जो मेन सिम्टम इसमें था, ओल्ड लेडी थी, फीवर था उसको काफ़ी तेज, जो मेन चीज़ थी उसने बताया घबराहट हो रही है, उल्टी का मन कर रहा है, बेचैनी हो रही है, और जो तरीका उसने बताया कि मुझे यहाँ से घबराहट हो रही है, तो थोड़ा ओल्ड लेडी थी, मुझे समझने में थोड़ा समय लगा कि ये कहना क्या चाह रही है बेसिकली। तो नौशिया इन थ्रोट, ये हमें स्टमक में मिल जाएगा रूब्रिक, और nausea during fever, nausea from smell of food and thirstless during fever. Although हम थर्स्ट के लिए जानते हैं आर्स को, बट इस केस में हमने उसको थर्स्टलेस में रूब्रिक में भी हमें आर्स मिलती है और कई सारे थर्स्टलेस rubrics में आर, आर्स दी हुई है। और इनडाइजेशन की कंप्लेंट उसने बताई, तो इस बेसिस पे हमने सबसे पहले आर्स दी उस पेशेंट को कुछ दिनों तक, और उसके बाद आर्स से उसका एक्यूट फेज रिकवर किया। फिर हमने जिसकी हिस्ट्री ली पुरानी, तो उसने बताया कि एक तो इंडाइजेशन की प्रॉब्लम मुझे रहती है, और एक उसने बताया सुनने की शक्ति कम हो गई है। तो हमने उसकी हिस्ट्री ली, उसने बताया मुझे कई बार मलेरिया हुआ है पास्ट हिस्ट्री में, और कई बार मलेरिया होने के बाद से उसको दवा भी पता थी कि हाँ मैं क्यूनान ली है कई बार, और मैंने कई बार खुद से भी ली है। तो दो तीन बार उसको मलेरिया हुआ और उसके बाद से उसकी सुनने की शक्ति धीरे धीरे कम हो गई। तो इसमें indigestion of old people, hearing impaired after suppressed intermittent fever, personal history of suppressed malaria and abuse of quinine. तो इसके लिए हमें मेडिसिन मिली इसमें चिनिनम सल्फ इन सब rubrics में। कुछ दिनों तक हमने थर्टी पोटेंसी में रिपीटेडली दिया इसको पेशेंट को, और कुछ ही दिनों में हियरिंग मैं ये तो नहीं कहूँगा कि पूरी तरह वापस आ गई क्योंकि ओल्ड लेडी थी, बट एक हद तक इम्प्रूव हो गई कि वो डेली का अपना काम वगैरह कर सके, और इंडाइजेशन भी उसका काफ़ी हद तक ठीक हो गया।
So we move on to the fifth case. Basically case cough and fever का है, इसी सर्दी के मौसम में आया था हमारे पास अभी कुछ दिनों पहले। सो फीवर इन विंटर, हमें एक तो सीजनल rubrics हमें सारे आने चाहिए, कब स्प्रिंग है, कब ऑटम है, कब विंटर है, कब समर है, और कब हमें क्या कहते हैं कोल्ड वेदर लेना, कब वेट वेदर लेना, ये सब आना चाहिए homoeopathy को। तो fever in winter and cough in winter. And जो पिक्यूलरिटी जो पेशेंट ने बताई उसमें एक वॉमिटिंग उसकी काफ़ी पिक्यूलर थी, खांसते खांसते उल्टियाँ करना, और उल्टी में भी जो कैरेक्टर बताया पेशेंट ने that is bitter vomiting, और उसके साथ आवाज़ें बहुत सारी रेचिंग खांसने के साथ में, और बेसिकली थर्स्टलेस बताया पेशेंट ने, प्यास उसको नहीं लग रही थी काफ़ी दिनों से। तो ये सब सिम्टम के आधार पे हमने इसको रिपर्टराइज किया और मेडिसिन निकल के हमारे पास इपिकाक और वेरेट्रम। बट, बट उसको uh, ठीक है नौशिया तो था बट इतना ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं था उसको। और uh, जो uh, बाकी सिम्टम्स थे फीवर इन विंटर की वजह से मेरे को वेरेट्रम एल्बम उसको वेरेट्रम एल्बम हमने सेलेक्ट की उसके लिए, और उससे हमें काफ़ी अच्छे 200 पोटेंसी में एवरी 2 टू 3 आवर्स हमने रिपीट किया एक्यूट स्टेज में, और 2 या 3 दिन में पेशेंट रिकवर हो गया हमारे पास। So we move on to our sixth case and basically खांसी का केस था ये, एक महीना हो चुका था उसको, विंटर सीजन में आया था मेरे पास। तो cough in the season winter, और साथ में उसको जुकाम था, सिर में दर्द था उसके। सिर में दर्द किस तरीके का कि लेफ्ट टेम्पल और आईब्रो के ऊपर, और बेसिकली जुकाम के साथ में। और जो मेन प्रॉब्लम थी पेशेंट को, ठीक है खांसी थी सब ठीक है, नाइट में एग्रावेशन था कफ का, कॉमन सिम्टम्स थे, बट वॉमिटिंग दिन में कई बार वॉमिटिंग, और ख़ास तौर से खांसते वक्त गैगिंग होना, खांसते वक्त रेचिंग होना, और उसके साथ फिर वॉमिटिंग। और दो पिक्यूलरिटी पेशेंट ने हमें और बताई कि एक तो ब्रश करते समय, सुबह ब्रश करते समय उल्टी होना फिक्स है, और ये अभी खांसी की बात नहीं है, ये पहले भी था, रोज़ाना ब्रश करते समय एक आध बार तो उसको वॉमिटिंग होती ही थी। और एक रिंजिंग माउथ में, कुल्ला करने से या गार्गल करने से वॉमिटिंग हो जाए, खाली रेचिंग की मैं बात नहीं कर रहा, पूरी वॉमिटिंग हो जाए। तो कफ इन विंटर सीजन, एक हमें हेडेक का लोकेशन मिल गई इसमें, वॉमिटिंग मिल गई हमें कंकमिटेंट इसके साथ में, और जो पिक्यूलर सिम्टम थे दो वो भी मिल गए कि brushing on teeth individual symptom और रिंजिंग माउथ when, मतलब कुल्ला करने से या गरारे करने से वॉमिटिंग हो तो। तो best medicine is coccus cacti. ये हमेशा ध्यान रखिए आप जब गैग रिफ्लेक्स वीक हो जिन पेशेंट्स का और वॉमिटिंग और कफ या के साथ में एसोसिएटेड हो, तो हमेशा कॉकस कैक्टाई को याद रखिए।
Now we move on to our seventh case of today and last hopefully. ये एक छोटे बच्चे का केस है, उसको बेसिकली टूथेक था और जिंजीवाइटिस था, और टूथेक भी उसने बताया मेरे को ऊपर अपर इंसाइजर का, ओके इंसाइजर अपर, और उसमें भी जो गम भी है, जो मसूड़ा जो फूला हुआ था वो भी लेफ्ट साइड का अपर इंसाइजर का ही था। तो inflammation of gum upper left and teeth pain in incisors, और काफ़ी कीड़े लगे जो लगे हुए थे, जो पेशेंट बोलता है केरीज ऑफ टीथ हम बोलते हैं, तो पेनफुल केरीज उसी दांत में, और प्रीमेच्योर इन चिल्ड्रन। और एक उसको और प्रॉब्लम थी बच्चे को कि रात में इनवॉलेंट्री यूरिनेशन, सोते सोते एन्यूरेसिस जो हम जिसे बोलते हैं। तो ये कंडीशन सब देखते हुए जो मेडिसिन हमें समझ में आई वो थी क्रियोजोट। अब इसमें हम एग्जैक्टनेस की तरफ जाते हैं। दो सिम्टम हमें एग्जैक्ट मिले, एक तो caries painful of the teeth, तीन ही मेडिसिन इसमें, और inflammation of upper left gum. Okay, so peculiarity के साथ और जो सिम्टम सिनेरियो मैच क्या हो रहा है कि यूरिन का सिम्टम भी हमें मिल गया, ये टोटलिटी कवर करना होता है। टोटलिटी का मतलब ये नहीं कि सारे सौ के सौ सिम्टम मिलाना, ये टोटलिटी नहीं होती। वो केस की पिक्चर किस ड्रग पिक्चर से फिट बैठ रही है, ये टोटलिटी होती है। सो 200 पोटेंसी में हमने इसको रिपीट किया फ्रीक्वेंटली शुरू में तो, और धीरे धीरे करके पोटेंसी रिपीटेशन ने डिक्रीज किया और फिर मेडिसिन कुछ समय बाद पाँच सात दिन बाद हमने बंद कर दी। तो एन्यूरेसिस भी ठीक हुआ उस बच्चे का इससे, और जो जिंजीवाइटिस है और टूथेक है वो भी ठीक हुआ। केरीज जो मैंने, मेरा अनुभव है कि हम अगर केरीज में दवा दें तो केरीज नहीं जाती है, बट हाँ क्योंकि मिल्क टीथ थे बच्चे के बड़ा होने के बाद जो नेक्स्ट आएंगे तो उसको प्रिवेंट करने में हम कामयाबी ले सकते हैं मेडिसिन से। और एक बहुत से लोगों ने पूछा डोज और रिपीटेशन के लिए, तो डोज और रिपीटेशन देखिए, जो आप <clears throat> इमेजिन कीजिए कि आपको रेस है जो आपको जीतनी है, तो एक तरफ डिजीज़ है और एक तरफ आपकी मेडिसिन है, तो उससे रेस करते हुए तो पेस ऑफ द डिजीज़ के हिसाब से मेडिसिन होती है, द एग्रेसिवनेस ऑफ डिजीज़ के हिसाब से मेडिसिन होती है, और रिपीटेशन उसकी इंटेंसिटी कितनी है उसके हिसाब से उसकी रिपीटेशन होती है। तो अगर आपको रेस जीतनी है, आप उससे थोड़ा सा अगर एक फीट भी आगे रहेंगे फिनिश लाइन पे तो you will win the race. उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा मार्जिन लेने की कोई ज़रूरत नहीं होती। तो same with the potency and disease, आपको डिजीज पेस से थोड़ा सा आगे आपको पोटेंसी और थोड़ा सा आगे आपको रिपीटेशन रखना होता है उसकी इंटेंसिटी से, तो आप उसको ओवर पावर, हमें सिर्फ ओवर पावर करना होता है डिजीज को मेडिसिन, बाकी तो वाइटैलिटी अपना काम स्वयं करती है। तो पोटेंसी और रिपीटेशन, कभी मैं कोशिश करूंगा इसके ऊपर भी एक वीडियो लाने की, जिससे काफ़ी क्लियर हो। बहुत से लोगों ने कहा भी है मुझे, तो मैं कोशिश करूँगा इसके लिए। तो आई होप आपको आज का सेशन अच्छा लगे। तो आप मुझे बताइए, फीडबैक दीजिए कमेंट्स में कि आपको कैसा लगा और आगे किस तरह के केसेस आप चाहते हैं। तो ये एक्यूट वाला सेशन आपको कैसा लगा बताइए, मैं आगे और भी फ्रीक्वेंटली इसको रिपीट करूँगा और इस तरीके के जो छोटे छोटे केसेस हैं जो आपको रोज़मर्रा के लाइफ में मिलते हैं, जो रोज़ाना हमें टैकल करने पड़ते हैं और काफ़ी हद तक हम इनमें फेल भी होते हैं, तो उससे हमारी ख्याति जाती भी है, आती भी है ख्याति तो फेल होने पे जाती भी है। तो इसलिए आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा, यही छोटे छोटे केसेस आपका सक्सेस रेट इन्हीं से बनेगा। क्रॉनिक केस ठीक है कि जितने भी आएंगे, बट एक्यूट अगर आप ठीक कर लिए तो आपको बहुत ज़्यादा अपनी प्रैक्टिस में फ़ायदा मिलेगा। So thank you all, please subscribe the channel and hit the bell icon so that you get notified on every video. Have a good day.